कहते हैं कि अगर बच्चा परेशानी में होता है या फिर बच्चे को थोड़ी भी चोट लगती है तो वो दर्द सबसे पहले माँ बाप को होता है। कुछ ऐसा ही दर्द, कुछ ऐसी ही चीजें बॉलीवुड के इस परिवार के साथ भी देखी जा रही है। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपकी होस्ट नैन्सी और आप सभी का मैं स्वागत करती हूं आज बेहद ही खास प्रोग्राम में। प्रोग्राम बेहद ही खास है क्योंकि यहाँ पर हम बात कर रहे हैं बॉलीवुड के देओल परिवार की। कहीं ना कहीं चुनावों में देओल परिवार का हर एक सदस्य अपनी किस्मत को आजमा रहा है। hema malini मथुरा सीट से चुनाव लड़ रही हैं, सांसद भी रह चुकी हैं, तो वहीं बेटे sunny deol भी gurdaspur से चुनाव इस बारी लड़ रहे हैं। ऐसे में देखा जा रहा है कि उन्नीस मई को गुरदासपुर में चुनाव होने हैं। महज बस एक आखिरी चरण रह चुका है, जहां पर तेईस मई को नतीजे भी आ जाएंगे कि आखिरकार कौन होगा इस बारी का किंग, किंग कहें या फिर ये कहें कि किसकी झोली में आएगी ये सत्ता। मगर ऐसे में हमने आपको सबसे पहले दिखाया था कि किस तरह से एक रोड शो के दौरान sunny deol अपनी कार में जा रहे थे, हालांकि वो रोड शो करने जा रहे थे और उनका एक एक्सीडेंट हो जाता है। जी हाँ, हमने आपको दिखाया था किस तरह से एक्सीडेंट की खबर जब सोशल मीडिया पर वायरल होने लगी तब कहीं ना कहीं हर एक चाहने वाला घबरा भी गया कि क्या sunny deol ठीक है या नहीं। ऐसे में जहां पर sunny deol को लेकर अब हेमा के मन में वो प्यार, वो कहीं ना कहीं माँ है, भाई माँ का दर्द तो शायद हम भी शब्दों में आपको बयान ना कर पाए। भाई hema malini कहा जा रहा है कि कहीं ना कहीं फूट फूट के रोई है, क्योंकि ऐसे में तुरंत से एक एक्सीडेंट का हो जाना, हालांकि sunny deol को कोई भी चोट नहीं लगी है। वहीं अगर हम हेमा के पुराने किस्सों की बात करें, यानी कि hema malini का भी एक बार ये एक्सीडेंट हो गया था और हमने आपको बताया ही था तब भी कि किस तरह से hema malini जो है अचानक से उनकी गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाता है। एक बार फिर से sunny deol उनके बेटे की गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ, जहां पर यह कहा जा रहा है कि देओल परिवार का हर एक सदस्य काफी ज्यादा ही चिंता में आ गया है, चाहे धर्मेंद्र की बात करें या फिर hema malini की। माँ बाप हैं, बच्चों को लेकर फिक्र तो बनती ही है। क्या कुछ रहा है देखिए आप हमारे इस खास प्रोग्राम में।
बॉलीवुड के शानदार एक्टर कहलाए जाने वाले sunny deol, जो अक्सर ही खबरों का कारण बने रहते हैं। आप सभी जानते हैं कि sunny deol इन दिनों गुरदासपुर सीट से चुनाव लड़ रहे हैं। जी हाँ, चुनाव के साथ वो अपनी राजनीति में भी किस्मत को आजमाते दिखे।
अगर बॉलीवुड की बात करें तो सनी पाजी का बॉलीवुड करियर शानदार रहा। अब उन्होंने सोचा कि क्यों ना वो राजनीति में उतरें और देश की सेवा करें। अब ऐसे में गुरदासपुर सीट से बीजेपी के प्रत्याशी बने sunny deol का बीते दिन ही एक्सीडेंट हो गया। जी हाँ, हमने यहाँ पर आपको एक्सीडेंट की पूरी कहानी बताई थी, हमने यहाँ पर आपको एक्सीडेंट का पूरा सच भी बताया था। अब ऐसे में आपको बता दें कि sunny deol की गाड़ी का जब एक्सीडेंट हुआ, हालांकि ज्यादा कुछ भी sunny deol को हुआ नहीं है, ना तो उन्हें चोट लगी और ना ही ये बड़ा कोई हादसा रहा। हालांकि ये जरूर है कि गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ था। दरअसल आपको बता दें कि चार वाहन आपसी में टकरा गए, जहां पर sunny deol की गाड़ी जो है पेड़ से जा टकराई तो पीछे से चार वाहन बैक टू बैक दुर्घटनाग्रस्त हो गए। आप हाल ही में बता दें कि हादसे के वक्त sunny deol का काफिला फतेहगढ़ चूड़िया की ओर जा रहा था। अधिकारी ने बताया है कि चार में से एक वाहन स्थानीय निवासी का था, अन्य तीन कारें देओल के काफिले की ही थी। उन्होंने बताया कि दुर्घटना में किसी को चोट नहीं आई। उन्होंने कहा कि दुर्घटना के बाद देओल प्रचार के लिए फतेहगढ़ चूड़िया रवाना हो गए। गुरदासपुर सीट से जहां पर sunny deol मुकाबला कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये देखा जा रहा है कि इस तरह की खबरें फैंस के लिए काफी ही दुखद है। ऐसे में आपको बता दें कि बेटे का एक्सीडेंट होना और hema malini का रोना भी। दरअसल कहा यह जा रहा है कि hema malini तक और धर्मेंद्र तक जब ये खबर पहुंची तब hema malini फूट फूट के रोने लगी। जी हाँ, यकीनन ही hema malini एक माँ है, भले ही वो सौतेली माँ क्यों ना हो, भाई माँ तो माँ होती है, सगी और सौतेली कुछ नहीं। अब ऐसे में कहा यही जा रहा है कि hema malini बेटे के एक्सीडेंट के बाद काफी ही घबरा भी गई, क्योंकि जिस तरह से बैक के बैक बैक के बाद चार गाड़ियां आपस में टकराई, कहीं ना कहीं एक चीज तो साफी है कि घर से निकला हुआ हर एक शख्स जब तक सही सलामत अपने घर ना आ जाए तब तक जिंदगी तो खतरे में रहती ही है। खैर, देखना यही होगा कि किस तरह से sunny deol जो है अब बेहद ही जल्द अपने चुनावों के प्रचार में तेजी लाएंगे और उन्नीस मई को जब गुरदासपुर से चुनावों के मतदान होंगे तब ऐसे में नतीजे ही बताएंगे कि आखिरकार sunny deol जो है इस बारी सांसद चुने गए हैं। क्या sunny deol इस बारी जो है चुनाव में अपनी जीत को हासिल करेंगे?
यकीनन देखा आपने, हमने यहाँ पर आपको बताया कि hema malini फूट फूट के रो रही हैं। भाई माँ है, चाहे वो सगी हो या फिर सौतेली हो, जहाँ माँ शब्द पीछे लग गया वो भावनाएं, वो प्यार तो बच्चे के लिए हमेशा हमेशा रहेंगी। अब ऐसे में कहीं ना कहीं अगर हम अब चुनावों की बात करें, हालांकि आप सभी की ये दुआओं का ही असर था कि sunny deol जो हैं अब वो बिल्कुल ठीक है, उन्हें कुछ भी नहीं हुआ था। एक्सीडेंट के दौरान अचानक से टायर का यूं खराब हो जाना और कहीं ना कहीं गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाना और ऐसे में पीछे से जो गाड़ी आ रही थी उन्हों का टक्कर हो गई, ये तमाम चीजें हुई, मगर sunny deol अब पूरे तरीके से उन्हें कुछ भी नहीं हुआ है, कहीं पे खरोच तक नहीं आई है। ऐसे में अगर आप चुनावों की बात करें तो ये साफ तौर पर आप सभी देख रहे हैं कि hema malini भी बेटे सनी के लिए चुनावी प्रचार कर रही हैं। जी हाँ, hema malini भी अब अपने बेटे की जीत का ऐलान कर रही हैं। अब ऐसे में हेमा का यूं फिक्रमंद होना भी बनता ही है। मगर हम यही कहेंगे आप सभी से कि आप अपना इस तरह का प्यार, इस तरह से आप दुआएं करते रहें जिससे सनी और पूरा देओल परिवार हमेशा ही सुरक्षित रहे और काफी सही भी। फिलहाल आज के इस प्रोग्राम में बस इतना ही, पर हाँ, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।